प्रोडक्शन में कमी नहीं आएगी, नंबर ऑफ फ्रूट्स कम हो जाएंगे, मगर फ्रूट का साइज बढ़ जाएगा, आज फूल निकलने वाले हैं। तो जब ये फ्रूट सेट हो जाता है उसके बाद भी इन तीनों में से एक ही फ्रूट रखना चाहिए। ये थिनिंग इसको कहते हैं, ये थिनिंग करनी चाहिए। ये फ्लावर है।
किसान भाइयों नमस्कार, एक बार फिर किसान न्यूज़ आप लोगों के बीच एक नई अपडेट, नई वीडियो। और जैसा कि आप देख रहे हैं इस वक्त एक कीवी का बगीचा, हालांकि लगता है कि ये पेड़ों से भरा बगीचा है, लेकिन ये जो है कीवी का बगीचा है। और कि इसका इतिहास की अगर बात करें तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम इस वक्त मौजूद हैं नौणी यूनिवर्सिटी में। नौणी यूनिवर्सिटी में जो कि, अ, बगीचा आप देख रहे हैं ये लगा है उन्नीस सौ पचासी में, जो कि भारत का सबसे पुराना कीवी का बगीचा माना जाता है। और आज इस कीवी के बगीचे से हमें अपडेट देने के लिए हमारे बीच है, अ, डॉक्टर डीपी शर्मा जी, जो कि फ्रूट साइंस के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं और वो हमें बताने वाले हैं कीवी के बारे में, किस तरह से कीवी की जो है वो देखरेख करें और किस तरह का स्प्रे शेड्यूल होने वाला है, क्योंकि गर्मियों के दिन आ चुके हैं और कीवी को आपने किस तरह से सुरक्षित रखना है और क्या बेहतर से बेहतर केयर करनी है, तो वो जानकारी हमें आज डीपी शर्मा जी देने वाले हैं। तो डीपी शर्मा जी, आपका स्वागत है किसान न्यूज़ पर।
धन्यवाद हेमंत जी, आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से मैं सभी किसान भाइयों का भी सादर नमन करता हूं। अ, जैसे हेमंत जी ने बताया, ये उन्नीस सौ पिचासी में कीवी के हमारा बगीचा है। पहली डेमोन्स्ट्रेशन हिमाचल प्रदेश की और इंडिया की है, बड़ी कमर्शियल स्केल पे। और यहीं से जो पूरे भारतवर्ष में कीवी फैला है वो यही वो खेत है। ये बड़े हिस्टोरिक फील्ड है ये पूरे भारतवर्ष के लिए। और कीवी फ्रूट की प्रोपेगेशन और कीवी फ्रूट का पूरा विकास होने के लिए इस खेत का बहुत बड़ा महत्व है। तो आप इस खेत में आए, इसके लिए भी आपका बहुत बहुत अभिनंदन और स्वागत। कीवी जैसा आप जानते हैं, एक आज की डेट में बहुत ही एक बेहतर डाइवर्सिफिकेशन की ऑप्शन मिड हिल कंडीशंस में हिमाचल के किसानों के लिए आ चुकी है और बहुत तेज़ी से इसके बगीचे लग रहे हैं। आप देखते हैं कि पौधों की कितनी मारो मार होती है। पीछे आप नर्सरी के वक्त भी आए थे, कीवी के पौधे जितने लोग मांगते हैं हम आज भी नहीं दे पा रहे हैं। हालांकि हर साल हम प्रयासरत रहते हैं, मगर डिमांड बढ़ती चली जा रही है। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कीवी का महत्व कितना बढ़ गया है। कीवी एक बहुत ही साधारण जैसा फल है, साधारण इन द सेंस कि इसमें ज़्यादा स्प्रे का चक्कर नहीं है। जैसे हम सेब में लगे रहते हैं कि अभी कली खिली नहीं की, कली खिलने से पहले शुरू हो जाएगा और जब तक फूल फ्रूट तोड़ भी दिया तब भी स्प्रे करनी पड़ती है। इसमें ऐसा नहीं है। कीवी की जो खासियत है, ये एक बेलनुमा पेड़ है। पेड़ देख रहे हैं, मगर ये सहारे से ही तारों का जो आप देख रहे हैं, हमारा टी बार सिस्टम जो लगा है, ट्रेनिंग सिस्टम है, इसके सहारे ये टिकता है। इसकी जो दूरी है वो छः मीटर पौधे से पौधे की रहती है और चार मीटर लाइन से लाइन की रहती है।
ये इसका विशेष वो सिस्टम है। आप देख रहे हैं कि हमने ऑर्चर्ड मैनेजमेंट की बेस्ट जो प्रैक्टिस हो सकती है वो की है। जैसे सूखा पड़ रहा है, हमने आप देख रहे हैं पूरी ये मल्च शीट हमारी छः सात फुट की चौड़ाई की बिछी है और पूरे लाइन आप देख रहे हैं ढकी हुई है। जो भी सर्दियों की नमी थी और अभी आप देख रहे हैं ये ड्रिप चैनल्स हमारी चले हैं, रिंग्स लगी हैं, यहाँ से पानी टपक के जा रहा है और पूरी लाइन की सिंचाई हो रही है। तो यही हाईटेक हॉर्टिकल्चर है। तो इस सिस्टम को पूरा हाईटेक में हमने डाल दिया है। और इस वक्त जो है आप देख रहे हैं, अगर आप यहाँ फोकस करेंगे, ये इसके फूल हैं, खिलने वाले हैं। ये जितने भी आप देख रहे हैं छोटे छोटे ये ये अभी फूल खिलने वाले हैं। पाँच सात दिनों में बिल्कुल तैयारी पे हैं, खिल जाएगा। और आप देख रहे हैं कि ये ये पुरानी लकड़ थी, जो नई ग्रोथ आती है उस पर ही कीवी का फल लगता है। और आप फल भी देख रहे हैं कि जो नई ग्रोथ है इसके निचले तीन चार इंच का जो पोर्शन है उसी में लगता है। इसमें जो एक सबसे बड़ी इस इस स्टेज पे प्रॉब्लम होती है, आप वो रहती है कि हवा चली और ये नई कॉम्पल टूट जाती है। ऊपर को जैसे आप इधर फोकस करें, देखो कुछ टूटी भी है हमारी। तो अब हमने प्रूनिंग का सिस्टम भी इसमें बदला। पहले हम हैवी प्रून करते थे, अब हम हैवी प्रून की बजाय लंबी शूट रखते हैं। जैसे आप देख रहे हैं, ये पिछले साल की ग्रोथ, ये पिछले से पिछले साल की, ये यहाँ से लेकर आप देखें तो यहाँ तक पिछले साल की ग्रोथ है, लगभग एक मीटर की ग्रोथ है ये। आप देख रहे हैं इस एक मीटर की ग्रोथ से ही ये नई शूट्स निकलती है। तो जब ये लंबी हम शूट रखते हैं तो साइड शूट जो फ्रूटिंग शूट से आप देख रहे हैं ये छोटी छोटी ही रहती है। आप देखिए ज़्यादा लंबी नहीं है, जहाँ खड़ी है वो ऊपर को भागती है, तो इससे हवा से टूटने का भी नुकसान कम रहता है और फल ज़्यादा लगता है। आप देखिए इस एक मीटर की शूट में आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः और सात, सात सब शूट्स निकली है, नई शूट्स निकली है। और साथ में अगर पाँच पाँच भी फ्रूट लगा तो इस टहनी में पैंतीस फ्रूट हमारे कहीं नहीं गए। तो ये ये इस तरह का, और जैसे ये चलो जैसे लंबी जा रही है शूट, ये लंबी ना भागे, हवा से ना टूटे, तो हम इसको इस तरह ब्रेक कर सकते हैं। इसी स्टेज पे जो ऐसा भी चाहिए किसानों को जो कीवी की खेती बाड़ी करते हैं, जो ऊंची शूट्स भाग रही हैं, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ये ये ऊपर भाग रही हैं, इसको हम ये टूटे ना, इसको हम तीन चार लीफ पीछे रख के ऐसे हम तोड़ सकते हैं। अब ये नहीं टूटेगी हवा से। ऐसी प्रैक्टिस भी लोग कर सकते हैं अगर उन्होंने हैवी प्रून किया और लंबे शूट निकल रहे हैं। इसके बाद जैसे ही फूल ये खिल जाएंगे, इसमें एक पॉलिनेशन का विशेष इशू रहता है, क्योंकि इसका मेल पौधा अलग होता है, फीमेल पौधा अलग होता है। मेल वाले में जो है वो फ्रूट नहीं लगेगा, फीमेल वाले में ही फ्रूट लगेगा। तो मेल फ्लावर के को फीमेल फ्लावर पे इसमें टच करना होता है, उसको पॉलिनेशन कहते हैं। ऐसे नहीं है हवा से भी होता है, पर जितना बेहतर पॉलिनेशन होगा उतना फ्रूट साइज इसमें बड़ा होगा। तो ये किसान भाइयों को ज़रूरी चाहिए कि अगर इसका साइज़ आपको बढ़ाना है तो आपको हैंड पॉलिनेशन करनी चाहिए। कोई मुश्किल काम नहीं है। सुबह आप आठ एक बजे आइए, जो जस्ट खिलने वाले फूल है उनको निकालिए, उसके पेटल्स निकाल के थोड़ी देर धूप में रखो आप, डिसाइज वो हो जाते हैं और एक एक करके आप टच करते चलो। एक मेल फूल से लगभग आप 10 से 12 फीमेल फ्लावर्स को टच कर सकते हैं, इतनी कैपेसिटी, इतना पोलन उसमें होता है। और नेक्स्ट ईयर जब आप दो दूसरे दिन जाएंगे या तीसरे दिन जब आप दोबारा घूमेंगे पेड़ में तो आपको पता लग जाएगी पिछली बार मैंने कौन सा फ्लावर टच किया है, क्योंकि वो विदर कर जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि आपको बार बार आपको जाएंगे, ऐसा ये बड़ा सही बिल्कुल आसान है, मुश्किल नहीं है।
अनुमान लगाना आसान
और इसके बाद जब ये फ्रूट सेट हो जाएगा, जब मटर के दाने का साइज इसका कीवी का हो जाए, तब एक इसमें स्प्रे है और वो बड़ी सिंपल स्प्रे सीटोफेक्स उसको बोलते हैं, और पाँच एम एल प्रति लीटर के हिसाब से वो डाला जाता है। और हमारी जो जो उसका जो बेहतर रिजल्ट है, बेस्ट रिजल्ट तो यही है कि उसको एक बीकर में आप पाँच लीटर के हिसाब से दो तीन लीटर ले लो और ऐसे वो कटोरी में या बीकर में या डोंगे में लिया, जैसे ये यहाँ फ्रूट लगेगा, ये ऐसे नीचे ये ये गुच्छा जैसा आएगा और इसमें यूँ बस ऐसे डुबोने हैं वो फ्रूट, ऐसे फ्रूट्स को डुबोना है बस, ऐसे डुबोते चले जाओ, आगे चलते चले जाओ।
है, फ्रूट्स को ही डुबाना है,
और अगर आपका बगीचा बड़ा है, लेबर की आप कंस्ट्रेन है, तो आप स्प्रे भी उसकी कर सकते हैं। नीचे से वो डायरेक्टेड स्प्रे होनी चाहिए, ऊपर पत्तों पे जरूरत नहीं है, केवल जहां बंच लगे हैं फ्रूट के उनमें ही स्प्रे करनी है,
पर ज़्यादा कामयाब आपका वही बाउल वाला सिस्टम।
वो ज़्यादा इफेक्टिव है। उसके बाद क्योंकि ये आप देख रहे हैं इसमें पूरा फ्रूट सेट होता है, आप आप एक एक गुच्छे में इसमें ये देखिए तीन फूल निकलने वाले हैं। तो जब ये फ्रूट सेट हो जाता है उसके बाद भी इन तीनों में से एक ही फ्रूट रखना चाहिए, ये थिनिंग इसको कहते हैं, ये थिनिंग करनी चाहिए। ये फ्लावर है तो अब अगर इसमें एक ही जो आगे वाला जो इसमें देखिए ना आप, ये जैसी है तीन है, तो तीन में जो सबसे बड़ा फ्रूट है किंग फ्लावर यही है, सबसे पहले ये फूलेगा, इसको हमें रखना चाहिए, साइड वालों को निकालना चाहिए जब आप थिनिंग कर रहे हैं आफ्टर सेटिंग।
निकाल
ये दो प्रक्रियाएं, क्रॉप रेगुलेशन, थिनिंग और सीटोफेक्स के साथ इनका जो वो डुबोना है या छिड़काव करना है, वो मेजर इसके इशू है जो प्रोडक्शन से रिलेटेड है। इसी पे आपका साइज फ्रूट का निर्भर करता है। बाकी कीवी में पक्षी का ज़्यादा प्रकोप नहीं है, बंदर भी इसको ज़्यादा प्रकोप इसका नहीं है, और क्योंकि इसके जो फल है वो पत्तों के नीचे ढके रहते हैं, पत्ता जितने भी टेम्परेट फ्रूट उसमें सबसे बड़ा पत्ता अखरोट के बाद या कंपैरिजन में क्या बराबरी है, इतना बड़ा पत्ता है और छांव में ये रहते हैं, तो ओले का भी बहुत ज़्यादा प्रकोप इस पर नहीं रहता, मगर अगर जाली का इस्तेमाल किया जाए तो बिल्कुल बेहतर रहेगा और अच्छा रहेगा।
शर्मा जी, एक सवाल मेरे मन में आया है, जैसे आपने थिनिंग की बात कही और जैसे कि आपने टहनियों को तोड़ने की बात कही, तो इससे प्रोडक्शन में कमी नहीं आएगी?
जी। प्रोडक्शन में कमी नहीं आएगी, नंबर ऑफ फ्रूट्स कम हो जाएंगे मगर फ्रूट का साइज बढ़ जाएगा। आपको एक बात मैं बता दूं कि कीवी के जो मार्केट है वो ग्रेड बेस्ड है। 100 ग्राम या इससे ऊपर के साइज का जो आपका फल होगा उसकी मार्केट दो सौ रुपये से ऊपर रहती है प्रति किलो, और अगर ये 80 ग्राम से नीचे उतर जाए तो इसकी मार्केट सौ रुपये आ जाती है। तो बजाय इसके कि हम ज़्यादा दानों वाला फल लें, आप कम दाने वाला बड़े साइज का फ्रूट लें, उसमें ज़्यादा रिटर्न है। जैसे अगर आपका 80 से नीचे आपका एक क्विंटल भी ले रहे हैं आप और सौ ग्राम वाला आप आधा क्विंटल ले रहे हैं तो वैल्यू बराबर हो गई और उस पर ट्री पे भी प्रेशर ज़्यादा नहीं रहा। तो बड़े साइज़ के कीवी का इसलिए जो है ना वो महत्व है।
चलिए शर्मा जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए और संपर्क वो जरूर शेयर करें नौणी यूनिवर्सिटी का, जैसे
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। हाँ हमारा हमारा ये तो हमारा फल विज्ञान विभाग का जो नंबर हमारा है, सोलन का कोड लगेगा जीरो सतारह बानवे और दो सौ बावन तीन सौ छब्बीस हमारा ये नंबर है। इसके अलावा हमारे पीए जो होते हैं, पीए अगर उठाता है फ़ोन तो आप किसी भी हमारे डिपार्टमेंट के एक्सपर्ट्स का जो है फैकल्टी का नंबर ले सकते हैं, तो वो रेफ़र कर देते हैं कि आप इनको बताएँ। डॉक्टर विशाल नाना जो है हमारे हैं, प्रिंसिपल साइंटिस्ट है, वो इस ब्लॉक को देख रहे हैं और मुख्यतः वो सभी समस्याएं लोगों का समाधान देते हैं। पर इसके अलावा अगर वो नहीं है कभी, जैसे आज भी वो टूर पे गए हैं, उपलब्ध नहीं है, तो हम आ, सब लोग आप लोगों की सेवा में तत्पर हैं।
लैंडलाइन नंबर सर अगर
लैंडलाइन जीरो सतारह बानवे दो सौ बावन तीन सौ छब्बीस और मेरा जो अपना मोबाइल नंबर है वो भी उस पर भी आप कर सकते हैं, चौरानवे एक सौ चौरासी चौंसठ जीरो इक्यासी।
चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया, धन्यवाद।
तो साथियों, मुझे लगता है काफ़ी बेहतरीन जानकारी डीपी शर्मा जी द्वारा हमें दी गई है कीवी को लेकर, और किसान न्यूज़ इसी तरह से लगातार आप लोगों के बीच नई तकनीक, नई जानकारियां लेकर आएगा जो आपके लिए मददगार होंगी। एक ही अपील, एक ही दलील किसान न्यूज़ की, शेयर जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और आप जो फॉलो करते हैं किसान न्यूज़ को, लाइक करते हैं, उसके साथ साथ एक घंटी होती है, बेल आइकन होता है, उसे भी आप नोटिफिकेशन के लिए ज़रूर दबाएं ताकि आपको ऑनलाइन ऑफलाइन वीडियो जिस तरह की भी डलती है या कोई और अपडेट होती है तो वो आपको सारी अपडेट किसान न्यूज़ के माध्यम से मिलेगी। अगर आप उस नोटिफिकेशन की घंटी को नहीं दबाएंगे तो आपको जो है वो अपडेट मिलना पॉसिबल नहीं होगा, सिर्फ लाइव अपडेट ही आपको मिलेंगी। तो इसलिए आप ऑफलाइन वीडियो के लिए भी जो है वो उस नोटिफिकेशन की घंटी को जरूर प्रेस करें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।